Hello everyone, welcome back to my channel cookwithjha. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ अपना डिनर का ब्लॉग। तो आज मैं डिनर में बनाने वाली हूँ चने की दाल। तो मैंने दाल ले लिया है, उसको अच्छे से दो तीन पानी से वॉश करके और उसको आधे घंटे के लिए ना हम भीगने के लिए रख देंगे। तो बस दाल को अच्छे से वॉश कर लिया था, उसको भीगने के लिए रख दिया है। एंड साथ ही में मैं बनाने वाली हूँ आज मेथी, मतलब मेथी का साग। तो बस मेथी को भी ना मैंने दिन में ही साफ़ करके रख लिया था, अभी उसको अच्छे से वॉश कर लिया है तीन चार बार। जब तक अच्छा सा साफ़ सा पानी ना निकलने लगे ना तब तक साग को वॉश करना चाहिए। तो बस उसको भी धो के रख लिया है। एंड उसके बाद साथ ही मैं बनाने वाली हूँ, नहीं मेथी और आलू बनाने वाली हूँ, तो उसके लिए आलू कट कर लिया है। और दाल को भिगोए हुए भी आधे घंटे हो गए थे, तो बस कुकर में डाल दिया है दाल और उसमें डाला है एक चम्मच नमक और हल्दी और एक चम्मच चीनी। तो यस, मैं चने की दाल चीनी डाल के बनाती हूँ। इससे दाल मीठी नहीं होती है बट टेस्ट इसमें बहुत ज़्यादा अच्छा आ जाता है। शुरू से मैंने मम्मी को ऐसे ही बनाते हुए देखा है चने का दाल, तो मैं भी ऐसे ही बनाती हूँ, मुझे अच्छा भी लगता है। तो बस दाल का कुकर गैस पे रख दिया है और इसमें दाल में हम तीन से चार से हाँ तीन से चार सीटी लगा लेंगे। उसके बाद रखी है दूसरी तरफ कढ़ाई, उसमें डाला है सरसों का तेल, जीरा और दो हरी मिर्च। और उसके बाद जीरा जब थोड़ा सा भुन गया था तो उसमें आलू डाल दिया है। तो पहले हम आलू को ना अच्छे से फ्राई कर लेंगे, उसके बाद साग डालेंगे, क्योंकि साग और आलू एक साथ डाल दो ना तो फिर आलू अच्छे से फ्राई नहीं हो पाते हैं। और आलू में मैंने नमक डाल दिया है, साग और आलू दोनों के हिसाब से मैंने अभी नमक डाल दिया है। बाकी इसमें मैं और कोई मसाला नहीं डालूंगी, मैं इसमें हल्दी भी नहीं डालती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है ना हर साग का अपना एक अलग सा ही टेस्ट होता है, अपना ही टेस्ट होता है उनका, तो उसमें मसालों की कोई ज़रूरत होती नहीं है। तो बस आलू देखिए हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, रेड हो गए हैं। तो बस मेथी जो वॉश करके रखी थी वो इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला के, मतलब आलू और साग को अच्छे से मिला लेंगे। एंड इसको फिर ना हम ढक ढक के पकाएंगे थोड़ी देर के लिए, ताकि साग अच्छे, आलू तो हमारे लगभग लगभग पक ही चुके थे, बस साग को अब हमें अच्छे से पकाना है। उसके बाद उसको ढक दिया है पकने के लिए। और यहाँ पे मैं ना दाल के तड़के के लिए चॉपिंग कर रही थी, तो मैंने यहाँ पे काटा है प्याज, हरी मिर्च और लहसुन। तो लहसुन इस दाल में बहुत सारा डालते हैं तो बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। उसके बाद यहाँ पे कट किया है टमाटर। तो बस चने का दाल ही ऐसा है जिसमें मुझे ये प्याज लहसुन का तड़का पसंद है, बाकी तो और सारी दालें मैं ऐसे सिंपल ही बनाती हूँ। तो बस तब तक हमारा साग भी बन गया था। मैंने बीच में भी एक दो बार इसको ना ढक्कन हटा के चलाया था। तो बस ये अच्छे से भुन गया, सारा पानी इसने ना सोख लिया था और नीचे से चिपकने सा लगा था। तो बस गैस बंद कर दिया, साग बन के तैयार है। यहाँ पे फटाफट से लगा लेते हैं दाल का तड़का। तो कढ़ाई में डाला है सरसों का तेल, जीरा, तेज़पत्ता और हींग। उसके बाद जो लहसुन कट करके रखा था वो डाल दिया। लहसुन को थोड़ा सा पका लेंगे ताकि इसका ना कच्चापन थोड़ा निकल जाए। उसके बाद डाल दिया है प्याज और मिर्च।
प्याज को भी हम थोड़ी देर के लिए भून लेंगे ताकि इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाए। उसके बाद डाल देंगे जो हमने टमाटर काट के रखे हैं वो, और इन सबको अच्छे से मिला के इसमें डालेंगे कुछ कुछ मसाले। तो खैर मैं नहीं बोलूँगी क्योंकि मसाले मैंने कुछ डाले नहीं हैं, बस नमक और हल्दी। तो दाल का तो नमक हल्दी हमने दाल में ही डाल दिया था, ये इसके हिसाब से सिर्फ मैंने थोड़ा सा नमक हल्दी और थोड़ा सा मैंने जीरा पाउडर डाला है, जो कि जीरा पाउडर मैंने खुद ही बनाया है। एंड उसके बाद बस उसको थोड़ा सा पकने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पे दाल चेक कर लिया तो दाल भी हमारी ना अच्छे से पक चुकी थी। थोड़ा सा मैंने ना इसको कुछ दाल को अच्छे से मैश कर दिया और कुछ को ऐसे ही छोड़ दिया है, क्योंकि बहुत ज़्यादा सीटी लगाने से भी ना दाल गल जाती है सब, तो फिर वो अच्छी नहीं लगती है। तो यहाँ पे हमारा तड़का भी अच्छे से तैयार है, भुन गए थे मसाले तो उसमें दाल डाल दिया है, थोड़ा सा पानी और ऐड करके, और बस हमारी ये टेस्टी सी दाल रेडी है। मतलब अभी नहीं रेडी है, अभी थोड़ा और पकेगी। <laughs> तो इसमें फिर उसके बाद मैंने डाला था एक चम्मच घी, बहुत सारा धनिया पत्ता। मुझे धनिया पत्ता बहुत पसंद है, मैं हर चीज़ में डालती हूँ। और लास्ट में डाला है थोड़ा सा गरम मसाला और इसको अच्छे से बॉईल कर लेंगे और हमारी दाल फिर तैयार है। इसको आप रोटी के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगती है। अगर आपने कभी ट्राई नहीं किया तो ज़रूर से करिए और थोड़ी सी चीनी डाल के देखिए, इससे टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया आता है दाल का। बस साथ में बना ली थी रोटियाँ और यही था सिंपल सा डिनर। वैसे तो डेली हम सिंपल सा डिनर ही करते हैं, कभी-कभी कुछ अच्छा खाने का मन करता है तो अच्छा बनाते हैं। तो बस वैसे अच्छा क्या, ये डिनर भी बहुत अच्छा था। ज़रूरी नहीं है कि बहुत सारे तेल मसाले डाल के कुछ चीज़ बनाओ तभी वो अच्छी लगती है, कभी-कभी सिंपल चीज़ में भी बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। तो वही है आज का डिनर। तो फटाफट से लगा दी है पतिदेव की थाली और ये जो एक सब्ज़ी है ना, ये मैंने दिन में बनाई थी, वही है। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू.